अगले पॉइंट की और बढ़ते हैं तो आता है हमारा motor control तो basically motor control क्या होता है जो हमारी अधिकतर hybrids होती है वो AC synchronizes motor को use करती है और उनमें control ऐसे होता है सबसे पहले speed को change करने के लिए motor की frequency यानि जो हमारा applied current है उसको change करते हैं उससे क्या होता है हमारा rotor status move करते हैं same speed में और फिर हमारी synchronization हो जाती है